वरुन धवन को काफी पहले से गोविंदा और सलमान खान का perfect combination कहा जाता है पिछले साल उन्होंने सलमान खान की सुपर इड़ फिल्म जुरवा का remake किया था और अब खबर है कि वरुन धवन गोविंदा की सुपर इड़ फिल्म का remake करने जा रहे हैं फिल्म को उनके पापा देविड धबन ही डारेक्ट करेंगे कौन सी है ये फिल्म, कौन सी फिल्म में इससे वो धमाका मचाने वाले हैं आईए देखते हैं स्पेशल रिपॉर्ट में वरुन धबन के हाथ लगी है एक और धमाकेदार फिल्म जिसमें वो अक्टेंग करके दर्शकों के फेवरेट बनने वाले हैं सबसे बड़ी बात ये है कि वरुन धबन की नई फिल्म गोविंदा की सुपर हिट फिल्म का रिमेक होने वाली है जी हाँ ये बाते तो काफी पहले से मीडिया में आ रही है कि गोविंदा की सुपर हिट फिल्मों का रिमेक बना कर डेविड धावर अपने लाडले बेटे को सुपर हिट के सिनहासन पर बिठा कर रखना चाते हैं सुत्रों की मारे तो जुडवा टू के सीक्वल के बाद अब वरुंधा वन कुली नंबर वन का रिमेक करने वाले हैं जीहान अभ्वे की दशकी सुपर हिट फिल्म कुली नंबर वन भला किसे याद नहीं होगी 1995 में रिलीज हुई इस फिल्म में सुपर स्टार गोविंदा के साथ करिश्मा कपूर ने अपनी शांदर कॉमिक टाइबिंग से सभी को लोट पोड कर दिया था आज भी अगर ये फिल्म देख ली जाए तो खराब मूर भी मस्ती से भर जाता है इस फिल्म को बनाने वाले डारिक्टर डेविड धवन अब इसी फिल्म का सीक्वल बनाने जा रहे हैं जाहिसी बात है गोविंदा और डेविड धवन के बीच अब रिष्टे पहले जैसे नहीं है ऐसे में वो गोविंदा के साथ नहीं बल कि अपने बेटे वरुन धवन के साथ कॉमेडी फिल्में बना कर धमाल बचा रहे हैं अब देखिए ना बीते साल उन्होंने सल्मान खान की फिल्म जुरबाट का रिमेक बनाया जिसकी स्क्रिप्टिंग का काम पूरा हो चुका है खबरों की माने तो कुली नंबर वन 2019 में रिलीज होने की उमीद चताई जा रही है और वरुन धवन के साथ इस फिल्म में सारा अली खान नजर आ सकती है अब देखना ये है कि इस बार वरुन कुली बन कर कौन सा पोज उठाते नजर आएंगे बियर रिपोर्ट आईबी सी 24